नमस्कार, आप सभी देखने वालों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस लाइव इंटरेक्शन में जो हम लेकर आए हैं क्लास टेंथ के Social Science के स्टूडेंट्स के लिए। और आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट्ट। और आप सभी को हम बता दें कि आज के इस सत्र में हम किस विषय पे बात करने वाले हैं, क्या टॉपिक है हमारे आज के इस सेशन का। आज हम बात करेंगे Federalism यानी कि संघवाद पर। क्या होता है संघवाद, कितने प्रकार के संघवाद हो सकते हैं, क्या अभिप्राय है इसका और भारत में किस तरह से इसे प्रैक्टिस किया जाता है, आपको विस्तार से बताया जाएगा आज के सत्र में। तो अपनी कोई भी क्वेरी हो आप हमें ईमेल के माध्यम से बता सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class tenth at the rate C I T dot N I C dot I N. आज के इस सेशन की डिटेल आप ज़रूर ऐड कीजिएगा और अपनी सभी क्वेरीज और प्रश्न आप हम तक पहुंचाएं उस ईमेल के ज़रिए। आपको मिलवा देते हैं हम अब अपनी विशेषज्ञ से जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आप हमें अशोषिका भदौरिया मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, thank you.
और मैम लेक्चरार हैं पॉलिटिकल साइंस, सर्वोदय कन्या विद्यालय, मयूर विहार फेज़ वन दिल्ली में। तो आप अपनी सभी बातें हम तक पहुंचाएं और हम आज के इस सत्र फटाफट शुरू करना चाहेंगे। और मैम, क्योंकि हम Federalism की बात करते हैं, हम अपने देश में, हमारे देश Federalism को ही फॉलो करता है।
बिल्कुल
सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि इसका क्या अर्थ है, बच्चे क्या अभिप्राय लें मैम?
बिल्कुल रेणु, जैसे आपको पता है कि भारत भौगोलिक रूप से एक बहुत विशाल देश है, विविधताओं से भरा हुआ देश है।
जी। हम्म।
तो किसी भी एक इतने बड़े देश में प्रशासन सुचारू रूप से चल सके, इसके लिए सरकार कई स्तर पर बनाई जाती है।
जी।
तो संघवाद भी एक ऐसी शासन व्यवस्था है, एक ऐसी प्रणाली है जहां पर शक्तियों का विभाजन होता है केंद्र और उसके कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स या फिर राज्यों के मध्य।
हम्म। हम्म। जी।
अब ये स्तर तीन प्रकार भी हो सकता है जो कि भारत में फाइंड किया जाता है।
हम्म।
इस व्यवस्था के पीछे उद्देश्य है कि प्रशासन बिल्कुल सुचारू रूप से चल सके, राज्यों को वित्तीय स्वायत्तता रहे, एडमिनिस्ट्रेशन में कोई दिक्कत ना आए, इसलिए संघवाद की प्रणाली अडॉप्ट की जाती है।
जी, तो ये तो बात हुई कि संघवाद क्या है और इसे क्यों अडॉप्ट किया। मैम, यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे, यदि हम बात करें भारतीय संघवाद की तो इसे अर्ध संघीय क्यों कहा जाता है मैम?
हम्म बहुत ही बढ़िया सवाल रेणु, और ये बहुत ही बारीक सी एक डिफरेंस है जो सभी को समझ भी नहीं आती है।
हम्म।
बच्चों को खासतौर से बताना चाहूँगी, भारतीय संघवादी व्यवस्था को केसी विहर ने अर्ध संघीय ढांचा की संज्ञा दी है। अर्ध संघीय ढांचा या फिर क्वासी फेडरल सिस्टम।
हम्म।
अब ये एक ऐसी व्यवस्था होती है जहां शक्तियों का विभाजन तो होता है केंद्र और राज्यों के मध्य, लेकिन शक्तियों का रुझान केंद्र की तरफ होता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा कहें कि केंद्र ज्यादा शक्तिशाली होता है और यूनिट्स कम शक्तिशाली होती हैं।
ओके। हम्म।
तो इसलिए प्योर फेडरल नहीं, क्वासी फेडरल, आधा।
ओके। Federalism ओके, आधा।
जी।
तो बच्चों आपको ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट भी पता चला और ये बात जानना भी ज़रूरी है कि हम अर्ध संघीय हैं, जहाँ पर केंद्र के पास थोड़ी ज़्यादा जो है पावर हम कह सकते हैं कि है, उनके पास ज़्यादा सत्ता है बजाय राज्य और जो राज्य के अदर यूनिट्स हैं उनके पास। मैम यहाँ पर हम इसकी विशेषता आपसे डिटेल में जानना चाहेंगे कि Federalism यानी कि संघवाद की क्या-क्या विशेषताएं हैं।
जी जी। NCERT class टेंथ की बुक में Federalism के चैप्टर में शुरुआत में ही बेल्जियम और श्रीलंका का वर्णन किया गया है। तो बेल्जियम एक ऐसी यूरोपियन कंट्री है जहाँ पे थोड़ा व्यवस्था में या शक्तियों के विभाजन में कुछ बदलाव किया गया। जैसे केंद्र सरकार की शक्तियों को लेकर राज्यों में वितरित कर दिया गया। लेकिन श्रीलंका इसके विपरीत एक ऐसी शासन व्यवस्था है श्रीलंका में जिसको हम एकात्मक शासन कह सकते हैं, या फिर जहां शक्तियों का सेंट्रलाइजेशन केंद्र सरकार के हाथ में है। अब मैं आती हूँ भारत में। भारत का जो संघीय ढांचा है, जो फेडरल स्ट्रक्चर है, वो इन दोनों ही व्यवस्थाओं से थोड़ा अलग है। जैसे भारत के संविधान में लिखा है India is a union of states, कहीं भी ये मेंशन नहीं है कि इंडिया इज अ फेडरेशन.
हम्म।
तो इससे ही स्पष्ट होता है कि जो भारतीय व्यवस्था है वो कैसी है, कमिंग टुगेदर ऑफ फेडरेशंस, जहां राज्य सरकारें स्वेच्छा से उन्होंने डिसाइड किया कि हम एक केंद्र के अधीन आ जाते हैं।
राइट। हम्म।
अब जो भारतीय संघीय व्यवस्था है इसका सबसे इंपॉर्टेंट गुण तो ये है कि यहाँ पे एक लिखित संविधान होता है।
हम्म।
लिखित संविधान में अलग-अलग प्रावधान हैं जहाँ पे केंद्र सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची का वर्णन दिया गया है हमारे संविधान की सातवीं अनुसूची में।
हम्म।
तो लिखित से क्या हो जाता है कि शक्तियां डिफाइंड हो जाती हैं, ढंग से उनका वर्गीकरण हो जाता है, कंफ्यूजन नहीं रहता। उसी प्रकार से शक्तियों का विभाजन केंद्र और राज्यों के मध्य होता है, यहाँ पे लिखित संविधान होता है और सबसे इंपॉर्टेंट सरकार का अंग जो कि न्यायपालिका होता है।
हम्म।
न्यायपालिका यहाँ पर स्वतंत्र होती है। इसका मतलब ना ही तो वो कार्यपालिका से और ना ही वो विधायिका से किसी भी डर के अधीन कार्य करती है, किसी भी प्रेशर के अधीन कार्य करती है, नहीं, वो स्वतंत्र रूप से कार्य करती है।
हम्म।
फिर संघीय ढांचे में नागरिकता की अगर बात करें तो यहाँ पर एकल नागरिकता भी हो सकती है और दोहरी नागरिकता भी हो सकती है।
जी।
एकल नागरिकता जो कि भारत में पाई जाती है, इसका मतलब यह ये हुआ कि कोई भी भारत का नागरिक सिर्फ और सिर्फ केंद्र का ही नागरिक है, जबकि अमेरिका में इसका सिचुएशन थोड़ा डिफरेंट है।
हम्म। जी। कि वो स्टेट और अमेरिकन, उनके पास दो सिटीजनशिप हैं।
अमेरिक बिल्कुल बिल्कुल अमेरिकन सिटीजन पहले अपनी प्रोविंस का नागरिक होता है और फिर केंद्र का नागरिक होता है।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये कुछ विशेषताएं होती हैं जो भारतीय फेडरेशन को अन्य किसी देश के संघवाद से डिफरेंट करती हैं।
हम्म। जी।
तो ये तो रही विशेषताएँ और बच्चों जब आप इसे और ज़्यादा विस्तार से पढ़ेंगे, क्योंकि आपको मैम बता रही हैं, आपको काफ़ी कुछ समझ में आ रहा होगा, जो भी क्वेरीज आ रही हैं आप हमें ज़रूर बताएं। आगे बढ़ते रहेंगे तो और भी बातें उन्हें मैम समझ में आती रहेंगी। और कुछ है जो आप इस विशेषताओं के बारे में बताना चाहेंगे या फिर हम आगे बढ़े मैम?
बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
जी।
इसमें इंपॉर्टेंट एक बात ये भी है कि जो शक्तियों का विभाजन केंद्र और राज्यों के मध्य किया जाता है, इससे क्या फ़ायदा है, इसके पीछे उद्देश्य क्या है?
हम्म।
तो यहाँ पे क्या है कि जो रेवेन्यू के स्रोत हैं या फिर जो विधायन के क्षेत्र हैं वो क्लियर कट डिमार्केट कर दिए जाते हैं।
हम्म।
उनको ढंग से बता दिया जाता है कि केंद्र किस पे कानून बनाएगा, राज्य सरकारें किस पे कानून बनाएंगी। और एक ऐसी भी सूची आती है जिसको हम समवर्ती सूची कहते हैं या कॉन्करेंट लिस्ट कहते हैं, जहां पे केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ही मिलकर आ, कानून बना सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके अलावा अगर विषय बच गए तो वो विषय को अवशिष्ट शक्तियों में रखा जाता है या फिर रेजिडुअरी पावर्स में रखा जाता है।
हम्म।
मैं यहाँ बताना चाहूँगी जो भारतीय संघवादी ढांचा है, यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया शक्तियों का रुझान केंद्र की तरफ है, तो जो अवशिष्ट शक्तियां बन जा, बच जाती हैं, विषय बच जाते हैं, उसके ऊपर कानून सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार बनाती है, बताती है।
हम्म।
रेणु, एक बात और बच्चों के क्लैरिटी के लिए, जो समवर्ती सूची या कॉन्करेंट लिस्ट होती है जिसमें विषय होते हैं जैसे कि शिक्षा, तो इन विषयों पे दोनों ही सरकारें कानून बना सकती हैं, केंद्र सरकार और राज्य सरकार।
हम्म। हम्म। राज्य सरकार।
परंतु अगर कोई ऐसा कानून बन जाता है कि दोनों ने ही कानून बना लिया और उनके मध्य तनाव उत्पन्न हुआ, तो ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार का कानून प्रिवेल करेगा और राज्य का रद्द हो जाएगा।
हम्म। ओके जी, तो यानी कि यहाँ पर भी ये इसका एक सोल्यूशन है कि ऐसी कोई सिचुएशन आए अगर तो उसका सोल्यूशन ये होगा।
जी।
तो मैम ये तो अभी हमने जाना कि Federalism की क्या-क्या विशेषताएं हैं। यहाँ पर हम आपने आपसे जानना चाहेंगे कि कितने प्रकार के हो सकते हैं, क्या डिफरेंस है मैम इनके बीच में?
जी, एनसीईआरटी की बुक्स में वैसे तो देखिए मोटे-मोटे तीन प्रकार से विभाजित कर सकते हैं, पर चूंकि हमारी पाठ्य पुस्तकों में कमिंग टुगेदर फेडरेशन का जिक्र है, होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन का जिक्र है, तो हम इसमें क्लैरिटी डेवलप करते हैं।
हम्म।
तो कमिंग टुगेदर फेडरेशंस ऐसे इंडिपेंडेंट राज्यों का समूह होता है जो स्वेच्छा से एक साथ आते हैं, जो अपनी संप्रभुता को पूल करते हैं, पूल इन करते हैं तथा उसके बाद भी अपनी एक एक इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी को मेंटेन करते हैं।
हम्म।
इससे फ़ायदा क्या होता है, ये जितनी भी यूनिट साथ में आती हैं इनकी सुरक्षा बढ़ती है, ये एक दूसरे को सुरक्षा देते हैं। इसका बहुत सुंदर एग्जाम्पल है अमेरिका, यूएसए, स्विट्जरलैंड तथा ऑस्ट्रेलिया।
हम्म। हम्म।
अच्छा, खास बात यह है कि जो यूनिट स्वेच्छा से साथ में आती हैं संघ में, वो ऑलमोस्ट इक्वल पावर शेयर करती हैं केंद्र के कंपैरिजन में, मतलब वहां कोई बड़ा या छोटा नहीं होता, शक्तियां बराबर की होती हैं।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
इसके विपरीत जो दूसरा वर्गीकरण है वो है होल्डिंग टुगेदर फेडरेशंस का। तो जो ये होल्डिंग टुगेदर फेडरेशंस होती हैं, इसमें एक बहुत बड़ी कंट्री होती है, वो डिसाइड करती है कि हम अपने कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स में शक्तियों को विभाजित करेंगे या बंटवारा करेंगे, जिसका एग्जाम्पल भारत है, स्पेन है, बेल्जियम है। अब इस प्रकार की व्यवस्था में जैसे मैंने बताया अर्ध संघीय ढांचा है भारत का, तो यहाँ पे केंद्र सरकार ज़्यादा शक्तिशाली होती है और राज्य सरकार कई मायनों में केंद्र पर निर्भर होती है। जो तो जो निर्भर होगा उसके पास शक्तियां कम होंगी।
हम्म।
साथ ही साथ में different constituent units they wield unequal power and some units are granted special powers. जैसे कि हमारे यहाँ भी 2019 से पहले धारा 370 के तहत जम्मू और कश्मीर को स्पेशल एक्ट के द्वारा उसको स्पेशल प्रावधान थे उसके लिए।
हम्म, दर्जा था। हम्म।
जी।
तो ये तो बात हुई कि अब जाना कि कितने प्रकार के फेडरेस-, फेडरेशन होते हैं। मैम, भारत में ये किस तरह से काम करता है, क्या इसका प्रोसेस है, ये भी हम आपसे जानना चाहेंगे।
जी जी जी। जैसे कि मैंने बताया कि संविधान की जो सातवीं अनुसूची है, वहाँ उस सातवीं अनुसूची में तीन सूचियां या तीन लिस्टों का वर्णन है, केंद्र सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची। केंद्र सूची में वे विषय डाले गए हैं जैसे कि भारत की रक्षा, विदेशी संबंध, बैंकिंग, संचार, करेंसी, जो कि नेशनल इंपॉर्टेंस के मुद्दे हैं। तो जो जो राष्ट्रीय महत्व के मुद्दे हैं, बहुत आवश्यक है कि उस पर केंद्र ही लेजिस्लेट करेगा। इनकी संख्या वर्तमान में 99 है।
हम्म।
ये विषय कम और ज़्यादा होते रहते हैं अमेंडमेंट्स के साथ साथ।
ओके।
इसी प्रकार से जो दूसरी सूची है, जिसको हम राज्य सूची के नाम से भी जानते हैं, उसमें वर्तमान में शायद इकसठ विषय हैं, 61 सब्जेक्ट्स हैं। और कौन-कौन से विषय इसके अंतर्गत आते हैं? देश की पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, एग्रीकल्चर और इरिगेशन और ऐसे अन्य कई और भी विषय हैं। कॉन्करेंट लिस्ट या फिर समवर्ती सूची वर्तमान में बावन विषय हैं इसके तहत, और education, forest, trade unions, marriage, adoption, succession concurrent list के अंतर्गत आते हैं। और जैसा कि मैंने बताया, जो विषय इन तीनों ही लिस्ट में जगह नहीं पा पाए वो अवशिष्ट शक्तियां या रेजिडुअरी पावर्स होते हैं, जिन पर हमारे देश में केंद्र सरकार ही कानून बनाती है।
जी।
जी।
तो ये तो बात हुई कि किस तरह का नेचर है, क्या इनकी प्रवृत्ति है। मैम, अ, हम यहाँ पर आपसे जानना चाहेंगे अब विकेंद्रीकरण के बारे में कि किस तरह से शक्तियों का विभाजन भी किया गया है, वो आप हमारे सभी दर्शकों तक पहुंचाएं मैम।
जी। बिल्कुल, हम विकेंद्रीकरण की भी चर्चा करेंगे, पर इसमें एक पॉइंट और बताना चाहूँगी जो भारतीय संघवाद की प्रवृत्ति के में जिक्र करना बहुत ज़रूरी है कि अगर कभी जो ये सब्जेक्ट्स होते हैं, केंद्र सूची के, राज्य सूची के, समवर्ती सूची के जो विषय होते हैं, अगर इन सब्जेक्ट्स को चेंज करना हो, इनका स्थानांतरण करना हो, डिलीट करना हो, अपडेट करना हो, तो केंद्र सरकार इसको यूनिलेटरल नहीं कर सकती।
हम्म। जी। हम्म। ओके।
इसके लिए बहुत आवश्यक है कि दोनों ही सदनों से ये प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से पारित होगा, जिसको हम विशेष मेजॉरिटी भी बोलते हैं।
हम्म।
और सिर्फ यही नहीं, जब ये वाला प्रस्ताव पारित हो जाएगा हमारी पार्लियामेंट में, फिर ये राज्यों में घूमेगा।
हम्म।
राज्यों की कम से कम 50% राज्यों की विधानसभा जब इस अग्रीमेंट या प्रस्ताव पर सहमत हो जाएंगी, तभी जाके इन लिस्टों में बदलाव संभव है।
हम्म।
तो आप बता सकते हैं, आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ पे कॉन्करेंस होना बहुत आवश्यक है केंद्र और राज्यों के मध्य।
जी। जी। जी।
जी।
तो ये तो उसकी बात हुई मैम, अब हम आगे ले जाएंगे इस चर्चा को और हम आगे आपसे जानना चाहेंगे Federalism के बारे में मैम।
हाँ जी, Federalism के बारे में जैसा कि बताया कि भारत में Federalism कैसे प्रैक्टिस किया जाता है, तो मैंने बताया तीन सूचियां हैं।
जी। हम्म।
साथ ही साथ में Federalism का मुद्दा हाईलाइट कब होता है, आज़ादी के बाद जब भारतीय सरकार ने डिसाइड किया कि राज्यों का भाषाई आधार पर विभाजन होगा। इसका मतलब ये हुआ कि जिस राज्य में जो भाषा बोली जाती है वो सारे एक साथ हो जाएंगे, ग्रुपिंग हो जाएगी। तो उस समय भी संघवाद का मुद्दा बहुत ज्वलंत हुआ था, है ना।
हम्म।
राज्यों ने अपने अधिकारों की बात की थी।
हम्म।
आवश्यक एक बात ये भी है कि जब जब सरकार केंद्र में जिस पार्टी की सरकार होती है और राज्यों में जिस पार्टी की सरकार होती है, अगर वो सेम है तो तो वहां पे कोई विवाद का मुद्दा है ही नहीं, क्योंकि केंद्र सरकार राज्य सरकारों को पूरा सहयोग देती है।
हम्म हम्म। हम्म।
परेशानी कब होती है, राज्य अपनी ऑटोनॉमी को कब एक्सप्रेस करते हैं, कब उसके लिए फाइट करते हैं, जब इनकी सरकारें पॉलिटिकल पार्टीज डिफर करती हैं।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने लेजिस्लेशंस के द्वारा कई बार साफ-साफ ये स्पष्ट कर दिया है कि केंद्र सरकार सिर्फ अपनी इच्छा से इन सूची में बदलाव नहीं कर पाएगी, क्योंकि राज्यों को भी एक स्वायत्तता चाहिए, एक ऑटोनॉमी चाहिए जिससे वो ढंग से फंक्शन कर सके।
हम्म। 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 मैम यहाँ पर स्वायत्तता की बात हो रही है, स्टेट्स की बात हो रही है, हमारे देश में जो है कुछ यूनियन टेरिटरीज भी हैं, ऐसे में हम उनके बारे में भी आपसे जानना चाहेंगे मैम कि उसमें किस तरह का फिर शासन या ऐसा होता है मैम।
जी। जी जी, जो यूनियन टेरिटरीज हैं या जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो यूनियन टेरिटरीज होती हैं उसमें ज़्यादातर केंद्र सरकार के द्वारा ही बनाए गए कानूनों को लागू किया जाता है, तो वो उनके अधीन ही कार्य करती हैं।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
जी।
जी, ओके। तो मैम ये आपने काफ़ी कुछ हमें बताया Federalism के बारे में, Federalism क्या है, कितने प्रकार का है, क्या प्रवृत्ति है इसकी। अ, हम अब आपसे विकेंद्रीकरण के बारे में जानना चाहेंगे।
बिल्कुल जी जी जी, विकेंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण या फिर डिसेंट्रलाइजेशन, ये एक ऐसी प्रैक्टिस है जिसके द्वारा केंद्र सरकार स्वेच्छा से अपनी जो कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं, उनमें अपनी ही शक्तियों को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं।
जी मैम।
डिसेंट्रलाइजेशन शब्द से ही समझ में आ रहा है कि यहाँ पर शक्तियाँ केंद्र से लेकर राज्यों में वितरित की जा रही हैं।
हम्म।
अब इसके पीछे उद्देश्य क्या है?
जी। हम्म।
इसके पीछे उद्देश्य ये है कि भारत जैसे देश जो विशाल भूभाग वाले देश हैं, उनको अगर बहुत ही एफिशिएंट तरीके से उनका प्रशासन को रन करना है तो बहुत आवश्यक है कि जो दूर दराज राज्यों में जो गांव हैं, जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनको स्वायत्तता दी जाए कि तुम अपने क्षेत्रों में खुद फैसला ले सको, तुम अपनी नीतियां खुद बना सको, तुम खुद डिसाइड कर सको कि तुम्हारे राजस्व के स्रोत क्या होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए ये बहुत ही स्मार्ट मूव है जिसको हम डिसेंट्रलाइजेशन के नाम से भी बुलाते हैं, जब केंद्र सरकार अपनी ही शक्तियां वहां वितरित करती हैं।
हम्म। हम्म।
अब इसका एक एग्जाम्पल है, भारत में जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन 1992 में पारित किया गया, ये डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ ही एक मूव था, जिसको हम पंचायती राज की तरफ के नाम से भी जानते हैं।
हम्म, हम्म। ओके। जी। यानी कि सत्ता का जो प्रभाव है वो अ, समाज के आखिरी तबके तक भी जाए और अच्छे से पूरी चीज़ें सुचारू रूप से हो, चाहे वो ग्रामीण स्तर पे हो, गांव के लेवल पे हो।
हाँ। हम्म।
क्योंकि मैम अगर हम बात करें, क्योंकि हमारा देश इतना बड़ा है, अगर केंद्र सरकार की भी बात करें तो वो शायद चाहते ना चाहते हुए भी उस लेवल पर नहीं आ सकती है।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन वहाँ पर क्योंकि हमारे अ, हर व्यक्ति के लिए जितने भी भारत के नागरिक हैं, सब तक चीज़ें अच्छे से पहुँचे, सुचारू रूप से काम हो, तो उसमें पंचायती राज का बहुत ज़्यादा अहम रोल है मैम।
बहुत अहम। देखिए, अपने प्रांत की समस्या कोई लोकल व्यक्ति बहुत भली भांति अवगत होता है ना।
हम्म। एग्जैक्टली, जी।
अगर एसी रूम्स में जो नौकरशाह बैठे हुए हैं दिल्ली में, वो तो शायद उस रियलिटी से अवगत ही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो अगर नीतियां उन लोगों के द्वारा बनाई जाएं जिन पर वो नीतियां लागू होनी है, तो मुझे लगता है उससे प्रभावी नीतियां बन ही नहीं सकती।
जी। हाँ जी।
इसलिए डिसेंट्रलाइजेशन के द्वारा यह जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन था, केंद्र सरकार ने इसको एक संवैधानिक रूप दे दिया, पंचायती राज को एक संवैधानिक रूप दे दिया, जिसके तहत काफी प्रावधान किए गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे पंचायती राज कहाँ बनते हैं? जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं, रूरल एरियाज होते हैं।
हम्म।
और म्युनिसिपैलिटीज कहाँ बनती हैं? जो अर्बन एरियाज होते हैं, शहरी क्षेत्र होते हैं।
ए, राइट। हम्म।
तो पंचायती राज हो चाहे म्युनिसिपैलिटीज हो, इस इसमें इनके हर पाँच साल में चुनाव करवाए जाएंगे। इसको एक संवैधानिक स्थान दे दिया गया।
हम्म।
अब राज्यों के ऊपर ये ऑब्लिगेशन है कि उनको चुनाव करवाने ही पड़ेंगे।
जी।
फिर ये चुनाव करवाने के लिए एक स्टेट इलेक्शन कमीशन की भी स्थापना की गई, जिसको हम राज्य निर्वाचन आयोग कहते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
राज्य निर्वाचन आयोग की जगह की तरह ही राज्य फाइनेंस एंड कमीशन, ये जिसको हम स्टेट फाइनेंस कमीशन कहते हैं, उसकी भी स्थापना की गई। साथ ही साथ में सभी का ध्यान रखा गया। यहाँ पे महिलाओं की लीडरशिप का खास ध्यान रखा गया।
हम्म। हम्म।
महिलाओं को पंचायतों में, पंचायतों की सीट पर एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित कर दी गई, जिससे महिलाओं को रिप्रेजेंटेशन मिले, उनका सशक्तिकरण हो।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे ही कुछ प्रावधान थे जो पंचायत पंचायती राज व्यवस्था में आए।
हम्म।
साथ ही साथ में जो इलेक्टेड बॉडीज होती हैं पंचायती राज की, वहाँ पे एससी, एसटी और ओबीसी के लिए सीटों का रिजर्वेशन किया गया।
हम्म। ओके।
जी।
पंचायती राज सिस्टम में हमारी किताब में भी बहुत ब्यूटीफुली तरह तरह से मेंशन्ड है ग्राम पंचायत।
हम्म।
तो ग्राम पंचायत क्या है? वो एक ऐसी काउंसिल है जहाँ पे पंच बैठते हैं और इन पंचों का जो इलेक्शन होता है वो गांव के द्वारा ही होता है।
हम्म। हम्म।
इन पंचों का जो हेड होता है वो सरपंच कहलाता है, जो कि प्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा गांव की ही पॉपुलेशन जिसका निर्वाचन करती है।
हम्म।
फिर ग्राम पंचायत को अगर बहुत सरल भाषा में डिफाइन किया जाए तो वो किस प्रकार की बॉडी है? वो डिसीजन मेकिंग बॉडी है, जो गांव के वेलफेयर के लिए कहाँ कुएं बनवाने, कहाँ स्कूल बनवाने, कहाँ डिस्पेंसरीज, कहाँ मेलों का ऑर्गेनाइजेशन करना, ये सारे फैसले ग्राम सभा लेती है।
हम्म।
और इसकी जो मीटिंग्स होती हैं वो मतलब साल में कम से कम दो से तीन मीटिंग्स इसकी आयोजित की जाती हैं।
हम्म।
अब ये बात तो रही पंचायतों की जो गांव में काम करती हैं।
हम्म।
Same parallel structure municipal corporations का है या नगर निगम का है, जिन
मैम बहुत ही ब्रीफ में हम आपसे जानना चाहेंगे, तकरीबन एक डेढ़ मिनट का समय हमारे पास शेष है मैम।
जी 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 जिसको हम अर्बन लोकल बॉडीज के नाम से भी जानते हैं।
जी। हम्म।
ये टाउन्स में सेटअप की जाती हैं। जितनी बड़ी सिटी होगी वहाँ पे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन या फिर नगर निगम होंगे, जो कि इलेक्टेड बॉडीज के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं। म्युनिसिपल उसका चेयरपर्सन जो होता है वो उसका एक राजनीतिक हेड होता है, जिसको हम मेयर के नाम से भी जानते हैं।
जी।
तो जैसे गांव में पंचायतें, वैसे शहर में नगर निगम, और ये दोनों ही डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन या फिर जनतांत्रिक विकेंद्रीकरण का बहुत सुंदर एग्जाम्पल है।
हम्म। जी, और ये बहुत अच्छे से आपको बताया गया है कि Federalism क्या होता है, उसके कितने रूप हैं और किस तरह से शक्तियों का विकेंद्रीकरण किया गया है हमारे देश में। आप इसे और अच्छे से डिटेल में पढ़ें और अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न आ रहा हो तो मैम से आप ज़रूर पूछें ईमेल के द्वारा। आपको बताया जा रहा है कि आप हमें भेज सकते हैं ईमेल D T H dot class tenth at the rate C I T dot N I C dot I N पे आज के सत्र की डिटेल ज़रूर डालें। और यहाँ पर क्योंकि हमें इस सत्र को यहाँ पर वाइंड अप करना है, लेकिन जाने से पहले हम अपने विशेषज्ञ अशोषिका मैम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप स्टूडियो आए और आपने इतने अच्छे तरीके से पूरा चैप्टर हमारे लर्नर्स तक पहुंचाया।
धन्यवाद।
Thank you so very much. और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको यूं ही बने रहें हमारे साथ। और हम एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव इंटरेक्शन के साथ हाजिर होंगे जो कि है पाँच दिवसीय ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम। आप उसका हिस्सा ज़रूर बने। अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दे अनुमति। नमस्कार।